CUET PG 2025 में होने वाले ये बिग मेजर Changes जो कि आप लोगों को पता होने चाहिए अगर आप ये 2025 का एग्ज़ाम देने वाले हैं। तो hello everyone, welcome to Adda 24/7। I am your educator Sudha और आज की इस वीडियो के अंदर फटाफट से मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ CUET PG 2025 में होने वाले मेजर Changes के बारे में। ओके, तो देखो सबसे पहले मैं आप लोगों को बताऊंगी कि इस वीडियो में हम बेसिकली किस चीज़ के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले हम exam pattern के बारे में बात करेंगे, क्या exam pattern में कोई Changes हुए हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे exam date, कब तक आप लोगों का एग्जाम कंडक्ट होने वाला है। Then उसके बाद मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कि 2025 में आपको टोटल कितनी यूनिवर्सिटीज़ मिलने वाली है। आफ्टर that हम लास्टली बात करेंगे कि आपका एग्ज़ाम कौन से मोड में कंडक्ट होने वाला है। तो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं CUET PG, आप लोगों का एग्जाम एनटीए यानी कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी कंडक्ट करवाती है, हर बार की तरह वो इस एग्ज़ाम को कंडक्ट करवाने वाली है। नेक्स्ट आप लोगों का एग्ज़ाम होने वाला है सेकेंड वीक ऑफ मार्च में, यानी कि मार्च के आफ्टर, अ, ट्वेल्थ ऑफ मार्च के बाद हम कह सकते हैं कि आपका एग्ज़ाम देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि 2024 में एग्ज़ाम हुआ था इलेवेंथ ऑफ मार्च से twenty of twenty eighth of March के बीच में एग्ज़ाम हुआ था। तो वी कैन अज्यूम कि अभी 2025 में भी हमारा एग्ज़ाम, अ, सेकेंड ऑफ मार्च में देखने के लिए मिलेगा। आफ्टर that आप लोगों के एप्लीकेशन फॉर्म्स की अगर मैं बात करूं तो 2023 में लाइक 2024 का जो एग्ज़ाम था तो उसके लिए ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ दिसंबर को एप्लीकेशन फॉर्म रिलीज़ कर दिए थे एनटीए ने। तो जस्ट लाइक that हम कह सकते हैं कि लास्ट दिसंबर 2024 में आप लोगों को एप्लीकेशन फॉर्म्स देखने के लिए मिल जाएंगे एनटीए की ऑफिशियल वेबसाइट पर। नाउ आप लोगों का एग्ज़ाम पहले 2024 में हाइब्रिड मोड में कंडक्ट करवाया जाता था। That means कि वहाँ पर सीबीटी प्लस में पेन एंड पेपर दोनों का ही कॉम्बिनेशन आप लोगों को देखने के लिए मिलता था। लेकिन अभी 2025 में आप लोगों को सीबीटी मोड यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट द्वारा आप लोगों का एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाएगा। लास्टली हम बात करते हैं 190 आप लोगों को यूनिवर्सिटी, टोटल, टोटल आप लोगों को 190 यूनिवर्सिटीज़ मिल जाएगी जिसके अंदर आप एडमिशन ले सकते हैं। नाउ ये 190 यूनिवर्सिटी कौन-कौन सी होने वाली है, इसके अंदर आपकी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ आ जाएगी, डीम यूनिवर्सिटी एंड प्लस में प्राइवेट यूनिवर्सिटी, सारी की सारी यूनिवर्सिटी आप लोगों को देखने के लिए मिलेगी। आफ्टर that आप लोगों का कॉमन काउंसलिंग पोर्टल ओपन होने वाला है। जैसे कि पहले आप लोगों को पता है 2024 में या उससे पहले भी आप लोगों को हर कॉलेज के लिए अलग से आप लोगों को एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने पड़ते थे, हर जगह आप लोगों को बार बार फीस पे करनी पड़ती थी। लेकिन अभी आप लोगों के लिए कॉमन काउंसलिंग पोर्टल बात जो है लाइक ओपन करने की ये बात की जा रही है, जिसके लिए कुछ यूनिवर्सिटीज़ जो है ऑलरेडी एग्री हो चुकी हैं इस बात पर। तो मे बी ये आप लोगों का 2025 में ये कॉमन काउंसलिंग पोर्टल फाइनली जो है वो आ जाएगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं changes in paper pattern. As you guys know कि 2023-24 हम जितने भी अभी जो एग्ज़ाम हो रहे हैं तो उन सभी के पेपर पैटर्न में हमें Changes देखने के लिए मिल रहे हैं। तो हम कह सकते हैं कहीं ना कहीं कि जो हमारा 2025 का एग्ज़ाम होने वाला है तो उसके अंदर भी हमें थोड़े बहुत Changes तो देखने के लिए मिलेंगे। तो आप लोगों को पहले से ही उस अकॉर्डिंग अपनी preparation करनी होगी, क्योंकि हो सकता है एग्ज़ाम आप लोगों का थोड़ा सा डिफ़िकल्ट आ सकता है, तो उस अकॉर्डिंग आप अपनी preparation करना। आई होप कि अब आप लोगों के जितने भी डाउट्स थे रिलेटेड टू CUET PG 2025 वो सारे के सारे क्लियर हो गए होंगे। इसके अलावा वन मोर थिंग, अगर मैं बात करूं exam pattern की, तो आप लोगों का exam pattern सेम रहेगा। लाइक जस्ट लाइक पहले 75 क्वेश्चंस पूछे जाते थे, 105 मिनट्स आप लोगों को टोटल दिए जाते थे, तो एग्जैक्टली 2025 में भी आप लोगों को सेम उतना ही टाइम और उतने ही क्वेश्चंस दिए जाएंगे। तो that's it for this video. I hope you guys like this information. Do like, share and subscribe. Bye.